बिग बॉस के बॉस मीटर पर कल बहुत बड़ी चर्चा हुई है दोस्तों। निश्चय मल्हान ने कुछ ऐसी बातें कह डाली है जिसके बाद अब सोशल मीडिया पर हंगामा हो रहा है। एक बार फिर से दो फैंडम्स के बीच में तगड़ी आग लग चुकी है और दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगे हैं। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो हमें लगा था कि जो आग एलविश आर्मी और पांडा गैंग के बीच लगी है, उस आग पर जो है सबने मिलकर पानी डाला है और उस आग को बुझा दिया है और एलविश आर्मी और पांडा गैंग एक बार फिर से एक हो गए हैं। लेकिन दोस्तों कल एक ट्विटर स्पेस में निश्चय मल्हान ने कुछ ऐसी चीजें बोली। उन्होंने कहा कि जो अपोजिट फैंडम है उसको सोचने दो कि वो जीत रहे हैं एंड बॉस मीटर से क्या ही फर्क पड़ता है। 20 मिलियन फॉलोअर्स ऐसे ही नहीं बनाए हैं, अपोजिट फैंडम को सोचने दो कि वो जीत रहे हैं, लेकिन उनका बबल जो है हम फिनाले वीक में बर्स्ट कर देंगे। और यहाँ पे निश्चय ने ये भी कहा कि मैं गारंटी देता हूं कि अभिषेक मल्हान ही ये शो जीतेगा, हम अपनी पावर जो है उन्हें फिनाले वीक में दिखाएंगे। और न जाने क्यों तुम लोग इतना स्ट्रेस ले रहे हो, अब हर हफ्ते थोड़ी ना हम बॉस मीटर जीतते रहेंगे। मुझे इतने सारे डीएम्स आ रहे हैं कि भाई हम पीछे जा रहे हैं, हम पीछे जा रहे हैं। अपोजिट फैंडम को एंजॉय करने दो, जो इम्पोर्टेंट वीक है वो फिनाले वीक है। और यहाँ पे फुकरा जो है ऑलरेडी अभिषेक जो है वो फिनाले वीक में पहुंच चुका है, तो हम अपनी पावर वहीं पर दिखाएंगे। तो यहाँ पे जिस तरीके की बातें हुई हैं उसके बाद दोस्तों एलविश आर्मी बुरे तरीके से भड़, भड़क गई है और भड़कनी ही थी क्योंकि बातें कुछ इस तरीके की हुई हैं। यहाँ पे ऐसा लगता है कि खुला चैलेंज जो है वो एक फैंडम ने दूसरे फैंडम को दे डाला है। तो घर के अंदर तो फुकरा और एलविश जो है वो अपना भाईचारा दिखा रहे हैं, लेकिन घर से बाहर ऐसी बहुत सारी चीजें हो रही हैं जो शायद वो भी आएंगे और देखेंगे तो उन्हें भी अच्छा नहीं लगेगा। क्या कुछ है आप सभी को कहना कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।